तो चलिए अभी हम देखते हैं अच्छे stocks जिसमें हमारे लिए एक अच्छा अपॉर्चुनिटी है अगले हफ्ते ट्रेडिंग के लिए। तो दोस्तों आज का पहला स्टॉक है आईसीआईसीआई बैंक लिमिटेड। इसका भी करंट मार्केट प्राइस चल रहा है 730 के करीब। तो 730 का करंट मार्केट प्राइस चल रहा है यहाँ पर। और अगर आप यहाँ पर देखोगे तो एक ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन हो चुका है यहाँ पर, आप जैसे कि देख सकते हैं। फोर टाइम्स इस स्टॉक ने इस ट्रेंड लाइन पर सपोर्ट लिया था और फाइनली यहाँ पर एक हमें यहाँ पर ब्रेकडाउन देखने को मिला था 24 फरवरी को। और फ्राइडे को इस स्टॉक ने यहाँ पर रिटेस्ट किया है इस ट्रेंड लाइन ब्रेकडाउन के लेवल को दोस्तों। तो यहाँ पर हमारे लिए एक अच्छा शॉर्टिंग का अपॉर्चुनिटी है दोस्तों। तो ये रिटेस्ट करके फिर से गिर सकता है। तो जो लेवल आपको यहाँ पर ध्यान रखना है शॉर्टिंग के लिए वो है इस फ्राइडे का कैंडल का लो, जो कि है लेवल करीब 720 के पास दोस्तों। तो अगर ये फ्राइडे के कैंडल के लो को ब्रेकडाउन कर देता है सक्सेसफुली मंडे को या अगले हफ्ते, तो यहाँ पर हम एक और एक फॉल एक्सपेक्ट कर सकते हैं दोस्तों, क्योंकि ये स्टॉक ब्रेकडाउन के बाद एक रिटेस्ट करके और एक फॉल दिखा सकता है। तो ये रिटेस्ट कर रहा है यहाँ पर, और अगर यहाँ पर कोई भी निगेटिव कैंडल दिखाई देता है और 720 का लेवल का ब्रेकडाउन हो जाता है तो ये फिर से एक बड़ा फॉल दिखा सकता है दोस्तों। तो तभी हमें एंट्री करना है 720 के ब्रेकडाउन के वक्त, और जो स्टॉप लॉस रखना है वो सिंपली फ्राइडे के कैंडल के हाई पर लगाना है दोस्तों। तो स्टॉप लॉस लेवल आपका 738 के पास रहेगा दोस्तों। तो 738 का आपका स्टॉप लॉस है, एंट्री है 720 के नीचे, और जो टारगेट बनेगा वो फर्स्ट टारगेट आपका ये जो कैंडल है थर्सडे की, इसका लो ही आपका फर्स्ट टारगेट रहना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर एक सपोर्ट है, प्रीवियस सपोर्ट भी है यहाँ पर, और यहाँ पर कैंडल का लो का भी सपोर्ट है। तो ये आपका फर्स्ट टारगेट रहना चाहिए दोस्तों। और अगर 698 यानी कि 700 इस लेवल का भी ब्रेकडाउन हो जाता है, तब हम यहाँ पर करीब 673 तक का फॉल एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो 673 का आपका सेकंड टारगेट रहेगा दोस्तों। तो ये थे लेवल्स और टारगेट्स आईसीआईसीआई बैंक की स्टॉक के। तो शॉर्ट करने के लिए ये स्टॉक अच्छा रहेगा अगले हफ्ते। अभी हम देखते हैं अगला स्टॉक। अगला स्टॉक है एनबीसीसी इंडिया लिमिटेड। तो आज ये स्टॉक 13% ऊपर है दोस्तों। पर अगर हम इस स्टॉक में देखेंगे तो एक मेजर सपोर्ट जोन था दोस्तों 40 का। 40 इस लेवल पर काफ़ी दिनों से ये सपोर्ट ले रहा था, करीब एक साल से ये स्टॉक इस लेवल पर सपोर्ट ले रहा था कंटिन्यूसली। जैसे कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर फर्स्ट टाइम यहाँ पर सपोर्ट लिया था, सेकंड टाइम यहाँ पर, थर्ड टाइम यहाँ पर, तो मल्टीपल टाइम सपोर्ट हो चुके हैं। और यहाँ पर फाइनली हमें यहाँ पर एक ब्रेकडाउन देखने को मिला है दोस्तों। तो काफ़ी दिनों के बाद एक ब्रेकडाउन मिलता है देखने को, तो हमें यहाँ पर शॉर्टिंग के लिए एक अच्छा अपॉर्चुनिटी है इस स्टॉक में, क्योंकि हम यहाँ पर एक बड़ा फॉल एक्सपेक्ट कर सकते हैं दोस्तों। तो एंटर अभी हमें इस स्टॉक में कब करना है, तो 40 का इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट था और अभी फिलहाल ये 40 इस लेवल के नीचे ट्रेड कर रहा है, जिसके आप देख सकते हैं कि 38 का अभी इसका करंट मार्केट प्राइस चल रहा है। तो जब ये 40 इस लेवल के पास आएगा दोस्तों और एक नेगेटिव कैंडल क्रिएट करेगा, वन आवर या 15 मिनट्स में क्लोजिंग दे देगा एक रेड कैंडल या बेरिश कैंडलस्टिक पैटर्न के फॉर्मेशन पर, तो आप वहाँ पर शॉर्ट कर सकते हैं दोस्तों। नेगेटिव कैंडल का कंफर्मेशन चाहिए इंट्राडे में, minimum one hour time frame पे आपको एक बेरिश कैंडलस्टिक पैटर्न का फॉर्मेशन देखना है। और अगर आपको फोर्टी इस लेवल पर कोई भी नेगेटिव कैंडल का फॉर्मेशन दिखाई देता है तो आप उस कैंडल के लो के नीचे अपना एंट्री कर सकते हैं दोस्तों।
तो एक रिटेस्ट लेवल पर आपका एंट्री होना चाहिए प्रॉपरली और यहाँ पर विनिंग चांसेस का भी प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा रहेगा। और जो टारगेट होगा आपका यहाँ पर दोस्तों एंट्री करने के बाद वो रहेगा करीब 34.15 रुपीज़ के पास। तो 34.15 का यहाँ पर हमें एक सपोर्ट दिखाई दे रहा है, तो ये आपका फर्स्ट टारगेट रहना चाहिए दोस्तों। और अगर ये 34 इस लेवल को भी ब्रेकडाउन कर देता है तब हम फॉल करीब 30 तक एक्सपेक्ट कर सकते हैं दोस्तों। 30 का आपका सेकंड टारगेट रहना चाहिए अगर ये 33 इस लेवल के नीचे भी चला जाता है तो। तो ये थे दो टारगेट्स आपके शॉर्टिंग के लिए। तो ये स्टॉक में भी अच्छा अपॉर्चुनिटी है हमारे लिए अगले हफ्ते ट्रेडिंग के लिए दोस्तों। और अच्छा मौका है हमारे लिए कि ये रिटेस्ट पर अगर हम इसको शॉर्ट करते हैं तो हमारे यहाँ पर विनिंग रेट बहुत ज़्यादा रहेगा दोस्तों। अभी हम देखते हैं अगला स्टॉक। अगला स्टॉक है हमारा टिमकेन इंडिया लिमिटेड। इसका करंट मार्केट प्राइस चला है करीब 2061 के पास। इस स्टॉक में अगर हम पैटर्न को देखते हैं दोस्तों, तो यहाँ पर एक रेंज में कंसोलिडेशन चल रहा है दोस्तों। तो यहाँ पर एक अच्छा अपॉर्चुनिटी है कि हम इधर साइड मूवमेंट को कैप्चर कर सकते हैं अर्ली। तो इसको आपको वॉच लिस्ट में रखना है और ऑब्जर्व करना है कि ये स्टॉक रेजिस्टेंस को ब्रेकआउट कर देता है या सपोर्ट को ब्रेकडाउन कर देता है। तो दोनों लेवल्स आपको बता देता हूँ। ऊपर की तरफ आपको बाय तभी करना है दोस्तों जब ये 2127 इस लेवल के ऊपर क्लोजिंग दे देगा अपनी वन आवर टाइम फ्रेम की कैंडल को, तभी आप इसमें एंटर कर सकते हैं और एक अच्छा मूवमेंट ऊपर की तरफ आ सकता है। तब आपका इस केस में जो टारगेट रहेगा वो रहेगा करीब ये जो बॉक्स का लेंथ है यही आपका टारगेट रहना चाहिए दोस्तों। तो 2400 का टारगेट निकल के आ रहा है ऊपर की तरफ, तो ये आपका टारगेट रहेगा बुलिश साइड पर दोस्तों। और इनकेस अगर इस बॉक्स पैटर्न का ब्रेकडाउन हो जाता है, यानी कि जो लेवल निकल के आ रहा है वो है 1830 के पास, तो 1830 के जब ये नीचे चला जाएगा दोस्तों, इसको ब्रेकडाउन करके नीचे चला जाएगा, तब आपका जो टारगेट रहना चाहिए वो रहना चाहिए करीब 1700 के पास। तो ये था टारगेट शॉर्टिंग के लिए दोस्तों, अगर इस स्टॉक का ब्रेकडाउन हो जाता है तो। तो ये थे लेवल्स और टारगेट्स दोनों तरफ के इस स्टॉक के दोस्तों। अभी हम देखते हैं आज का लास्ट स्टॉक जो कि है टाइटन कंपनी लिमिटेड। ये भी स्टॉक सेम टिमकेन जैसे ही रेंज में कंसोलिडेशन कर रहा है दोस्तों। अगर हम देखेंगे तो, तो मैं यहाँ पर वन आवर टाइम फ्रेम का चार्ट ओपन करता हूँ। ये प्योर इंट्राडे के स्टॉक रहेगा दोस्तों, क्योंकि इसमें एक रेंज का ब्रेकआउट हमें देखने को मिल सकता है दोस्तों। तो यहाँ पर आप जैसे कि देख सकते हैं कि एक रेंज में ये स्टॉक कंसोलिडेट कर रहा है और इसमें भी हमें ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन पर ट्रेड करना है दोस्तों। तो ऊपर की तरफ हमें तभी बाय करना है दोस्तों जब ये 2510 इस लेवल को ब्रेकआउट कर देगा। तो 2510 का आपका एंट्री प्राइस रहेगा दोस्तों ऊपर की तरफ। तो ये है आपका एंट्री प्राइस और, और नीचे का जो सपोर्ट है वो है 2400 का। तो अगर इनकेस इस सपोर्ट का भी ब्रेकडाउन हो जाता है 2400 का, तो इस स्टॉक में हम एक गिरावट देख सकते हैं दोस्तों। तो गिरावट होगी करीब इस लेवल तक 2265 का, जो कि इस स्टॉक का प्रीवियस लो था। तो 2270 का आपका फर्स्ट टारगेट रहना चाहिए दोस्तों शॉर्टिंग साइड पर। और अगर इस स्टॉक का ब्रेकआउट हो जाता है दोस्तों तो आपको यहाँ पर एंट्री प्राइस करना है 2500 के पास और जो टारगेट रहेगा आपका वो रहेगा करीब इस लेवल तक। ये जो रेजिस्टेंस हमें दिखाई दे रहा है प्रीवियस हाई, ये एक रेजिस्टेंस एक्ट करेगा स्टॉक के लिए। तो 2600 का आपका फर्स्ट टारगेट रहना चाहिए दोस्तों।
जो कि है ये लेवल 2630 का आपका टारगेट होना चाहिए ऊपर की तरफ। तो ये थे लेवल्स और टारगेट दोस्तों दोनों तरफ के। अगर रेंज का ब्रेकआउट होता है तो ऊपर की तरफ का टारगेट है 2627 के पास, और अगर सपोर्ट का ब्रेकडाउन हो जाता है तो आपका यहाँ पर टारगेट रहेगा 2270 के पास नीचे की तरफ। तो ये थे आज के सभी stocks दोस्तों जिसमें हमें एक अच्छा अपॉर्चुनिटी मिल रहा है अगले हफ्ते ट्रेडिंग के लिए। तो आज का अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।